वेलकम व्यूवर्स राज किछिन में आपका स्वागत है आज बनाएंगे जल्दी से दस मिनिट में बनने वाली पाव भाजी की रेसिपी यह बहुत ही स्वाधिश बनती है बिल्कुल मार्केट चैसी आप एक बार इसे बनागर के देखें यह आपको बहुत पसंद आएगी इसके लिए हम दो मीडियम साइज की आलू लेंगे जिनको अच्छी तरह से दो करके काट करके टुकड़ों में कुकर में डाल देंगे एक कटोरिया रोजन मटर का यूज किया है अगर आपके पास हरी मटरों तो आप वो ले सकते हैं 300 ग्राम फूल गोभी का प्रियोक किया अगर आप इसमें गाजर का प्रियोक करना चाहा है तो एक गाजर डालें ज्यादा गाजर पाव भाजी को मीठा बना देती है इसलिए आप इसमें एक गाजर का प्रियोक करें अगर नहीं है तो आप इसके भी कर सकते हैं में सबजियां यहीं है अब एक ग्लास पाइं डाल करके मतला वह दो कप पाज डाल करके इसे कुकर को गैस पर रखते हैं और पांचे सीटी आने तक पका आएं जब अच्छी तरह से यह और प्रेशर को रिलीज हो जाने दें जब इसे खोले अब कढ़ाई को गरम होने के लिए गैस पर रखनें उसमें एक चमच एक बड़ा चमच रिफाइर नोल डाले तेल को गरम होने दें अब उसमें एक बड़ा टुकड़ा बटर का डाले और बटर को अच्छी तरह से मेल्ट हो जाने दें अब इसमें आधा चमच जीरा डाले जीरा डालकर तड़कने दें जब जीरा अच्छी तरह से तड करके रख लें व्यूवर्स उम्मीद करती हूं आपको मेरी रैस्पी अवश्य पसंद आएगी पसंद आ रहे हैं तो लाइक का बटन क्लिक करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें जिससे आपको नहीं नहीं रैस्पी की बारिक काट लें और उन्हें भून लें इन दो भूनने में कम से कम 4-5 मिनट का समय लगेगा और इन अच्छी तरह से गल जाने दें और दो बारिक सिमला मिर्च को भी मैंने बारिक बारिक काट लिया है अब इसमें सिमला मिर्च डाल दें और सभी को अच्छी तरह से भूनने दे ने, इनको भुनने में कम से कम सभी को 5-6 मिनित का समय लगेगा, जब ये अच्छी तरह से भुन जाएं, तो इसमें एक बड़ा चमच पाव वाली मसाला डालें, अब एक चमच देगी मर्च का मसाला डालें, और आदा चमच लाल मर्च डालें, रेड चली पाउडर, और स आराम से इने मैस कर दें, जिससे कि अच्छी से ये मसल ने, अगर आपको ज़्यादा गाड़ा लगता है, ये मिस्टर अगमान लो पानी जल गया है या कुछ है, तो आप इसमें पानी अपनी हिसाब से मेंटेन कर सकते हैं, मैंने या एक कप पानी और डाला था, इसकी कंसि अब इसमें एक बड़ा चमस धनिया डालें, हरा धनिया, आप अपने सद्धान साथ ज्यादा भी डाल सकते हैं, और एक बड़ा बटर का डाल दें, और एक नीवु का रस निकाल करके, अच्छी तरह से इंसोड़ करके उसे डाल दें, आपकी पावाजी की रेस तैयार है, अब इसे एक बड़ा बड़ा करके देखें, अब एक तवा गरम करें, तभी पर एक बड़ा क्राप मक्षन का डालें, और उसे मेल्ट होने दें, जब वो अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए, तब उसमें पावाजी मसाला डालें, और हरे धनिये के दो-चार पत्ते डालें, और जो पाव लिया है, पाव को बीच में से काट लें, और उसको दोनों तरफ से उलट-पलट करके अच्छी तरह से सीख लें, आपकी पाव भाजी मार्केट एश्टाइल बिल्कुल तयाह है, आप एक वार इस तरीके से बना करके देखें, आपकी भाजी बहुत ही इस से खार बिल्कुल एा उन्मित है, कि देखेंखेंगे, आपकी स्वाजी पाव पाव कर द Mayo裏 करके द कि भाजेंगे, आपकी से एचे ग्या açंट में खाव को तरह सेरीक लाज़तों है करते हैं, और जाक से पावब तरह से भावफ कर तरह से उलट पोगाभ है, य